हलो एवरीवन वेल्कम बैक टू अवर चैनल तोड़ी वी आ डूएंग्ग मोर प्राक्टिसेज फॉर रिड्यूस बैली फैट आज के हमारी इस वीडियो में हम पेट की एक्स्ट्रा चर्वी को घटाने के लिए कुछ और प्राक्टिसेज दिखाएंगी तो चलिए धीवे से लेड़ जाएं कमर के बल यानि की सुपाइन पोस्ट्र अराम से रिलाक्स करेंगे अपने आपको लंबा घहरा श्वांस भरें छोड़ें डीप इनहेल डीप एक्जील अपने आपको त्यार करेंगे चलिए दोनों पैरों को मिला लें अपनी दोनों हतेलियां जमीन की तरफ कर लेंगी स्टार्टिंग में आप अपने हिप के नीचे भी इनको रख सकते हैं सपोर्ट के लिए चलिए ध्यान देंगे श्वास भरते हुए दोनों पैरों को उठाए 90 डिगरी अब धीरे से हिप को भी उठाएंगे येस दें एक्जेल करते हुए डाउन जिस तरीके से गए थे उसी तरीके से आपको वापिस आना है इसको फाइफ काउंट कर जाएंगे वन इन्हेल आप एक्जेल डाउन टू श्वास भरते हुए उपर श्वास छोडते हुए नीचे थ्री डाउन फोर लेग अप लेग डाउन लास्ट टाइम लेग अप लेग डाउन स्टार्टिंग में आप इसको टेंग काउंट तक करें अगला अभ्यास है हमारा इसी पोजिशन में रहेंगे दोनों हतेलिया जमीन की तरफ स्टार्टिंग में आप अपने हिप्स के नीचे रख सकते हैं हाथो को चाहें तो साइड में भी कर सकते हैं चलिए दोनों पेरों को मिला लेंगे श्वास प्रश्वास का ध्यान रखे इनहील एकजेल का ध्यान रखे आखें खुली रहेंगी चलिए अब आपको अपने दोनों पेरो को धीरे से उठाना है राइट साइड लेकर जाएंगी नीची की तरफ पूरा सरकल लेना है जैसे हम पूरा गुलाई की शेप देते हैं पूरा सरकल आपको पेरों से बनाना है फाइफ टाइम्स करेंगे एक साइड से चलिए यहीं से reverse यानि की दूसरी तरफ पुरा गोलाई बनाएंगे मेका सर्कल जब पैर उपर आएंगे तो इन्हेल नीचे जाते हुए एक्जेल उपर आते हुए श्वांस भरें नीचे जाते हुए श्वांस छोड़ें रिलाक्स यहीं पे ही लंबा गहरा श्वांस भरें चोड़ें दीप इन्हेल दीप एक्जेल चलिए दोनों पैरों में शोल्डर लेवल से ज़्यादा का ग्याप देंगे जितना आपका मैठ है उतना ग्याप देंगे अब धीरे से दोनों हातों की उंगलियों को इंटरलॉक करेंगे येस अब आपको चक्की चालन करना है जिस तरीके से चक्की चलाते हैं तो उठेंगे धीरे से और लेफ साइड से राइट साइड ले जाएंगे पहले आगे जुकेंगे ये आपकी पोजिशन रहेगी जितना पीछे तक आप ले जा सकते हैं उतना पीछे लेकर जाएंगे आगे जाते हुए श्वांस छोड़ेंगे पीछे आते हुए श्वांस लेना है ध्यान रहे यहीं से रिवर्स करेंगे यानि कि उपोजिट साइड राइट साइड से लेफ साइड की तरफ जाएंगे अपनी श्वांसों पर ध्यान दें फोकस ऑन यूर ब्रीड स्टार्टिंग में आप एन काउंस करेंगे उसके बाद रिलाक्स करेंगे अपनी जगा पर फिर से लेट जाएंगे दोनों पैरों को मिला लेंगे अगले अभ्यास के लिए रिलाक्स करेंगे टेका डीप ब्रीड लंबा घहरा श्वांस भरे और छोड़े चलिए अपने दोनों पैरों को मिला लेंगे दोनों हतेले अजमीन की तरफ हिप्स के नीचे अब श्वांस भरते वे दोनों पैरों को 90 डिगरी लेकर आएं स्लोली स्लोली अब आपको दोनों पैरों से अलग अलग सरकल बनाना है यानि लेफ्ट जो है आपका लेफ्ट की तरफ जाएगा राइट आपका राइट की तरफ आएगा और बीच में से दोनों मिल जाएंगे आप एक बार देख लीजिए कैसे करना है चलिए स्टार्ट 90 से 30 डिगरी आपको लेकर जाना है यह आपकी पोजिशन रहेगी पैर जब उपर आएंगे तो श्वांस भरना है यानि इन्हेल करना है और श्वांस छोड़ते हुए पैर नीचे जाएंगे यानि की एक्जेल करते हुए फाइफ टाइम्स करेंगे देन रिवर्स करेंगे रिवर्स के लिए पहले आप दोनों पैरों को मिला के नीचे लेकर आएंगे फिर ओपन करेंगे देन उपर से मिला लेंगे स्टार्टिंग में आप 10 काउंस करें दोनों साइड से चलिए रिलाक्स लंबा घेरा श्वास भरे और छोड़ें अपनी श्वासों को सामानने करेंगे वी नॉर्मल अपने स्टमक पर आई प्रेशर को फील करेंगे इसको रिलाक्स करने की कोशिश करेंगे अब्डॉमिनल मुर्सल्स को रिलाक्स करें चलिए वन मौर प्राक्टिस दोनों पैडों को मिला ले 90 डिगरी उठाएंगे श्वास भरते हुए ये पोजिशन रहेगी अब धीरी से अपने नी को बेंड करेंगे बेंड योर नी येस थोड़ा से बाहर की तरफ लेकर आए येस दोनों हाथ उपर की तरफ लेकर जाएं अब ध्यान से देखना आपको क्या करना है पहले इनहेल करेंगे श्वास भरें श्वास छोड़ते हुए साइट से दोनों हाथों को लेकर जाएंगे और सिर्फ अपने चेस्ट को उठाना है जो आपकी अपर बैक है वही अप होगी जब हाथों को उपर लेकर जाएंगे तब श्वास भरें और पैरों के पास ले जाते हुए श्वास को छोड़ना है स्टार्टिंग में आप ये 10 काउंट्स करेंगे फिर धीरे इसकी काउंटिंग बढ़ाएंगे डे बाई डे चलिए रिलाक्स लंबा घेरा श्वास भरें और चोड़ें हर प्राक्टिस के बाद 10 सेकिंद्स रिलाक्स करना ज़रूरी है आज की हमारी इस वीडियो की लास्ट प्राक्टिस बट नट अलिस्ट चलिए दोनों पैरों को मिला लेंगे श्वास भरते हुए उपर लेकर जाएं अब आपको दोनों पैरों को शोल्डर लेवल से ज़ादा खोलना है अपने कंदों के बराबर जितने आपका गैप है उससे थोड़ा ज़ादा खोलें थोड़ा और खोलें अब आपको दोनों हाथों को उपर लेकर जाना है पीछे श्वास भर ले श्वास छोड़ते वे आपको उपोजिट लेक को टच करना है यानि कि राइट हैंड से लेफटो को टच करना है और लेफट हैंड से राइट टो को टच करना है सिफ अपर बॉड़ी उठेगी तोटाच करते हुए श्वांस छोड़ें नीचे जाते हुए श्वांस भरें टेन काउंट्स करेंगे नाव रेलाक्स धीरे से जैसे गए थे वैसे ही जाएंगे अपने पूरे शरीर को ढीला छोड़ दें आपकी दोनों हतेलियां आसमान की तरफ होंगी अपने शरीर के हर एक पार्ट को ढीला छोड़ दें लंबा गहरा श्वांस लें और छोड़ें टेक अडीप ब्रीथ डीप इन्हेल डीप एक्जेल लूज यूर बॉड़ी पार्ट फील करें आपका पूरा शरीर रिलाक्स हो गया है रिलाक्स यूर माइन फोकस अन यूर ब्रीथ अपनी आती जाती श्वांस पर ध्यान लगाएं अपने पेट की मसल्स को ढीला छोड़ देंगे बैली फैट के लिए कुछ और प्राक्टिस आप हमारे आगे के पार्ट में देखिएं थैंक यू